नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 27 वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये नौकरी के लिए भी प्रयास कर रहे हैं और थोड़ा बहुत इंडिपेंडेंट रूप से कार्य करते हैं। आगे की जिंदगी के बारे में जानना चाहते हैं, हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था बनी है, इन सारे महत्वपूर्ण विषयों पर इनको जानना है। आगे कोई बड़ी सफलता जिंदगी पर मिल सकती है कि नहीं, इस महत्वपूर्ण विषय पर भी इनको जानना है। तो आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, आपके सारे ही क्वेश्चंस को हम गहराई पूर्वक सुनेंगे एवं बताएंगे। जो भी आपके हाथ पर पॉजिटिविटी रहेगी, जो भी आपके हाथ पर नेगेटिविटी रहेगी, हर एक चीज को बहुत ही स्पष्टता के साथ बताने का एवं समझाने का कोशिश करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम पॉजिटिव चीज पर बात करते हैं। पॉजिटिविटी में ना इनके हथेली पर जबरदस्त चीजें मौजूद हैं। सूर्य पर्वत पर स्टार है, जबरदस्त सूर्य रेखा है, भाग्य रेखा अद्वितीय है, प्रोग्रेस लाइन बड़ी कमाल की है। इस केस में जातक की जिंदगी में तरक्की एवं प्रगति तय है, तय तमन्ना वाली बात है, ना कि तो कोई गुंजाइश ही नहीं है। तो आज के वीडियो से इस बात का हम डिस्कशन भी करेंगे कि आखिर इसके क्या परिणाम मिलते हैं और किस जातक को कैसे परिणाम मिलते हैं। पहला। दूसरी महत्वपूर्ण बात, अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर ये अवस्थाएं होंगी तो आप जिंदगी पर सफल होंगे और आप जिंदगी पर बहुत ज्यादा पैसा कमाएंगे, इस बात में कोई भी संदेह नहीं है। तो वीडियो को बहुत ही बहुत ही गहराई पूर्वक देखना एवं समझना। तो आइए पॉजिटिविटी पर बात करते हैं। सबसे पहले पॉजिटिविटी देखो तो ये प्रोग्रेस लाइन, अद्वितीय प्रगति की रेखा, ये प्रगति की रेखा जातक को प्रगति दिलाती है। इसके साथ साथ और भी चीजें बहुत मायने रखती है, वो भी देखेंगे हम। एक गजब की दिखने वाली भाग्य रेखा बहुत शानदार है, चंद्र से गई है और इसी भाग्य रेखा के साथ एक money triangle जैसी आकृति बन रही है, बहुत अधिक धन लाभ कराती है, बहुत अधिक धन लाभ कराती है। इसके बाद देखो तो एक बढ़िया सा त्रिभुज यहां पर दिखा, ये वाला एकदम चमत्कारी त्रिभुज, इसको आप मान सकते हैं, जान सकते हैं, समझ सकते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। इसके बाद आगे भी आपकी भाग्य रेखा बहुत अद्वितीय है, एक जबरदस्त चतुर्भुज नुमा आकृति, बड़ा कमाल का, बड़ा कमाल का। उसके बाद देखो तो ये सूर्य पर्वत पर स्टार है, अद्वितीय स्टार, और एक जबरदस्त सूर्य रेखा ये वाली देख लो, ये वाली भी सूर्य रेखा बहुत कमाल है। आगे भी सूर्य रेखा बेमिसाल होकर दिख रही है, कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जीवन में लास्ट में भाग्य रेखा जो कि बृहस्पति पर जारी है, सरकारी क्षेत्र से धनलाभ कराने वाली भाग्य रेखा ये मानी जाती है। सारे के फल को बहुत ही गहराई पूर्वक समझाया जाएगा। इसके उपरांत बुध पे खड़ी रेखा है, दिमाग बहुत तेज होता है, ना की तो बात ही नहीं है। ये सब बहुत कमाल की पॉजिटिविटी है, बहुत कमाल की पॉजिटिविटी। इस संदर्भ में जातक की जिंदगी में तरक्की एवं प्रगति होना तय है। इसके उपरांत अगर आप ध्यान से देखेंगे तो एक बढ़िया सा स्क्वायर बृहस्पति पर बन रहा है। बत्तीस वर्ष के बाद लाइफ में ज्यादा कुछ सोचना है नहीं।
एक शानदार रूप से दिखने वाली मंगल रेखा बहुत बहुत आला दर्जे का एकदम शानदार है, बेमिसाल है, कमाल है। एक बेहतरीन फिशनुमा आकृति आकस्मिक धनलाभ को बताता है जिंदगी पर पैसे आते ही हैं, ना की तो बात ही नहीं है। और बुद्ध रेखा यहां से भी बन रही है, तो आप जॉब और व्यापार दोनों साथ में कर सकते हैं, या फिर अगर आपको व्यापार में इंटरेस्ट है तो व्यापार करना भी आपके लिए अनुचित नहीं रहेगा। व्यापार करने के बाद भी आपकी जिंदगी पर पैसा आएगा, धन लाभ आएगा, इस बात की गारंटी है। तो ये कमाल की पॉजिटिविटी आपके हाथ पर अवस्थित थी, बेमिसाल पॉजिटिविटी आपके हाथ पर अवस्थित थी। इस संदर्भ में जातक अपने जिंदगी पर पैसा अवश्य ही कमाते हैं, ना की तो गुंजाइश ही नहीं है। तो ये तो होगी पॉजिटिविटी। अब इनकी मस्तिष्क रेखा में ना टूटा हुआ बनावट भी लग सा रहा है, तो क्या ये मस्तिष्क रेखा इनकी टूटी हुई है, इसको कैसे हम जस्टिफाई करेंगे, कैसे समझेंगे, कैसे जानेंगे, आज की वीडियो से इस बात का हम डिस्कशन करेंगे। तो मस्तिष्क रेखा को लेकर जो सवाल है, पहले तो ये देखना जरूरी है कि मस्तिष्क रेखा की बनावट कैसी है। तो मैं आपको पूरा क्लैरिटी के साथ दिखाना चाहूंगा। तो देखो इनकी रेखाएं की बनावट कैसी वो समझो। यहां पर से एक रेखा आई है जो कि ये मस्तिष्क रेखा का कार्य कर रही है, लेकिन उसके बाद यहां पर से एक और रेखा है जो कि ये भी मस्तिष्क रेखा का कार्य कर रही है और ये यहां से घूम के इधर आई है। तो मस्तिष्क रेखा इस केस में टूटा हुआ हम नहीं मानेंगे, नहीं समझेंगे। इसके बाद एक और लाइन दिख रही है मुझे, ये भी एक मस्तिष्क रेखा का ब्रांच है। तो इस केस में किसी भी व्यक्ति के हाथ पर इस प्रकार की अवस्था अवस्थित हो तो हम मस्तिष्क रेखा को टूटा हुआ नहीं समझेंगे। हाँ, एक लाइन से अगर ज्यादा कोई रेखा होती है तो अति सभी जगह वर्जित है, वही वाली बात आ जाती है कि कुछ कुछ समस्याएं इसके रिगार्डिंग होती है लाइफ में, ओवर कॉन्फिडेंट, डिप्रेशन, परेशानी, तनाव। चूंकि एक रेखा से ज्यादा रेखा आ गई ना, अब देखो क्या है ना, एक कमरा है उसमें तीन जन रहेंगे तो तीन जन की विचार होंगे, तीन जन अपने वैचारिक मतभेद से या फिर वैचारिक दृष्टिकोण से बातों को कहेंगे। अगर तीनों में संलिप्तता नहीं रही, अगर तीनों में एक जैसा विचार नहीं रहा, या फिर कोई बॉस, कोई चपरासी, कोई मैनेजर नहीं हुआ, तो कहीं ना कहीं विचारों वैचारिक मतभेद के योग बन जाएंगे। वही वाली बात माइंड रेखा पर होती है। अगर तीन रेखा माइंड रेखा की एक समान रूप से पैरेलली हो, समझना, अगर तीन रेखा माइंड रेखा की समान रूप से पैरेलल हो तो उसमें वैचारिक मतभेद नहीं होता है, क्योंकि व्यक्ति एक सही डायरेक्शन में सोचता है। अगर इस प्रकार की अवस्था हो जाए माइंड रेखा पर, एक की बनावट अलग है, दूसरे की बनावट अलग है, तीसरे की बनावट अलग है, जो कि आपको इस आप वीडियो में दिख रहा होगा, इस रेखा में दिख रहा होगा, तो इस अवस्था में वैचारिक मतभेद होने के योग बनते हैं। जैसा मैंने कहा कि तीन व्यक्ति तीन विचार के एक कमरे में बंद हों तो कहीं ना कहीं वैचारिक मतभेद होने के पूर्णतः चांसेस है। तो वही वाली बात माइंड रेखा बता रही है कि तीन तरह की रेखा हथेली पर अवस्थित है, इस केस में वैचारिक मतभेद होना डेफिनेटली तय है।
तो अब इसके लिए क्या करना है ये बात समझने की होती है, इसको कैसे करना है ये समझने की होती है, और कितना दिन तक दबाव देगा ये बात समझने की होती है। अब देखो, अब माइंड रेखा को आप देखो कहां से कम से कम दो रेखा भी पैरेलली होके चली है, ये दम समझना, मैं बताता हूं आपको। ये यहां पर से मान लो आप कि दो रेखा होके चली है, और यहां पर से आप देखोगे, मैंने कहा पैरेलल होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, यहां पर से एक माइंड रेखा आ रही है, यहां पर रुक गई, और यहां पर से एक माइंड रेखा आ रही है, यहां पर रुक गई। तो ये जो तनाव आप झेलेंगे ना, ये कंप्लीट आप झेलेंगे 28 इयर्स, 28, 29 इयर्स तक, बहुत बहुत ज्यादा होगा 30 इयर्स तक, उसके बाद सामान्य हो जाएगा। तो ये वाली माइंड रेखा कंफ्यूजन था। अब उस समय तक कैसे आप सर्वाइव करें, उसके लिए जो रेमेडी है, जो सार्थक उपाय है, वो मैं आपको जरूर से दे दूंगा। चलो जी, ये तो हो गई पॉजिटिव बात। और नेगेटिव बात में, और ये एक नेगेटिव ही मान लो, अगर आप तनाव में हैं तो नेगेटिव है। इसके उपरांत अगर देखा जाए तो कुछ कुछ राहु रेखा है, लेकिन बहुत गौर से देखने के बाद ना राहु रेखा प्रोग्रेस लाइन से ज्यादा ताकतवर नहीं है। राहु रेखा की ताकत प्रोग्रेस लाइन से ज्यादा ना होने की वजह से जातक की जिंदगी में इस राहु रेखा के रिगार्डिंग बहुत ज्यादा साइड इफेक्ट, नेगेटिव इंपैक्ट नहीं देखने को मिलते हैं। ये एक बहुत बड़ी पॉजिटिविटी मैं आपको बता रहा हूं कि राहु रेखा को कट अगर कोई कर सकता है तो वो है प्रोग्रेस लाइन, और प्रोग्रेस लाइन इनके अदले पर अद्वितीय कंडीशन में, बहुत जबरदस्त कंडीशन में है। चलो जी, ये तो हो गई बात, ये हो गई पॉजिटिव बात, नेगेटिव बात। अब प्रश्न, आगे सफलता कब मिलेगी? बेशक मिलेगी, बड़ी सफलता मिलेगी, बड़ा पैसा कमाएंगे आप। 30 वर्ष के बाद आपकी सफलता के योग बने हुए। मैं आपको अभी आपके जीवन रेखा से सारे ही स्थिति को क्लियर कर देता हूं। अब देखो, बचपन से इंडिपेंडेंट रहे हो, ये तो आपके हथेली मुझे बता रही है, ये इंडिपेंडेंट वाली रेखा है। इसके बाद ये कुछ आपके प्रगति की रेखा, प्रोग्रेस लाइन होती है, लेकिन कुछ योग भी थे जो कि डिस्ट्रैक्शंस थे, तनाव थे, परेशानियां थी, डिग्री पूरे करने के योग थे, फिर भी कुछ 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 फ्लक्चुएशंस बना रहा है। ये लगभग 23 साल तक तो डेफिनेटली बना होता है। एक तरक्की का योग लगभग आपके 27 के आसपास है, फिर एक लगभग 30 के आसपास है, 31 में दिक्कत, 33 में दिक्कत, फिर एक 34 35 में तरक्की, 36 में तरक्की, फिर एक लगभग आपके 38 में तरक्की, 40 में दिक्कत, नॉर्मल दिक्कत, 41 में तरक्की, फिर जीवन रेखा ठीक है, एक, एक बड़ा दिक्कत 44 के आसपास है। 44 के बाद ना प्रगति की रेखा बहुत जबरदस्त है, 44 से लेकर कंटिन्यू अगर आप देखो तो 52 इयर्स तक। इसके बाद कुछ यात्राएं 52 में, फिर एक लगभग 55 में तरक्की, 58 में, उसके बाद भी जीवन रेखा की बनावट इस प्रकार से कर्व हो गई है और एक फिश जैसी आकृति है, आकस्मिक धन लाभ को बताता है। और ये एक रेखा यात्रा वाली हो जाती तो तकरीबन 60 इयर्स के बाद आपकी यात्राएं बड़ी हो सकती हैं। इसके बाद भी जीवन रेखा बेहतर है, अंदर भी एक फिश जैसी आकृति है, आकस्मिक धन लाभ को बता रहा है, जिंदगी पर धन आने को बता रहा है, इस बात में कोई संदेह नहीं है। चलो जी, ये तो हो गई पॉजिटिव बात। नेगेटिव बात और इनके क्वेश्चंस। अभी इनके हथेली का हम चैनल अध्ययन करेंगे, चीजों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे, तो वीडियो काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे।
तो सबसे पहले देखेंगे स्क्वायरस पाम है। प्लैनेट्स में कम स्ट्रेंथ है, ठीक ठाक स्ट्रेंथ है, बहुत ज़्यादा प्लैनेट्स भी उभार लिए हुए कंडीशंस में नहीं है। राज्यों कारक रहता है लेकिन फिर भी शारीरिक श्रम करना पड़ता है। गुलाबी धन को अट्रैक्ट करती है, जब भी धन की आवश्यकता हो जिंदगी पर आ जाता है। बढ़िया थंब है, स्ट्रॉन्ग इच्छा शक्ति है, यह आकृति जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगी। डिजायर्स के बड़े अच्छे लाइन से व्यक्ति बहुत महत्वाकांक्षी, बहुत महत्वाकांक्षी होते हैं, जबरदस्त थंब है, मिलनसार स्वभाव के बढ़िया व्यक्तित्व है। इसके बाद देखा जाए समझदारी के लोग काफी अच्छी समझदार है, फिंगर पर खड़ी रेखा इंडिकेट करे दिल के बड़े अच्छे व्यक्ति है, दिल में किसी के लिए कोई किंतु परंतु नहीं है। ये टेंड करे अच्छी धार्मिक आस्था, सेटर फिंगर लंबी है तो काफी मेहनती है। सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुद्ध फिंगर लगभग फर्स्ट बैलेंस तक है, तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी ऐसे व्यक्ति बहुत प्रबल होते हैं। इसके बाद देखा जाए तो ये एक रिंग ऑफ सोलेमन जैसी आकृति है, ईश्वर से अच्छा लगाव होता है, लेकिन बृहस्पति मुझे बहुत सेटिस्फैक्ट्री नहीं लग रहा, तो इसके लिए उपाय करना है। बाद बाकी थोड़े यश प्राप्ति में कमी की रेखा आपके हथेली पर है और ये कुछ आपके स्क्वायर जैसी आकृति है, तो ये इंडिकेट कर रही है कि ऐसे व्यक्ति हंड्रेड परसेंट समझ लो बत्तीस वर्ष के बाद आप, आपकी ज़िंदगी पर समस्याओं, इनकी ज़िंदगी पर समस्याएं खत्म होती है और ज़िंदगी पर अच्छी चीज़ें शुरू हो जाती है, सेटलमेंट आ जाता है, सेटलमेंट। लेकिन फिर भी आपको बृहस्पति का उपाय जरूर से करना पड़ेगा, ना कि तो बात ही नहीं। अगर आप बृहस्पति का उपाय नहीं करते हैं तो ये भी आपके लिए कहीं ना कहीं तकलीफ देह अवस्था मानी जाएगी और जानी जाएगी एवं समझी जाएगी। चलो जी, ये तो हो गई बात। अब आगे बात करते हैं, परोपकारी रेखा है, जातक परोपकारी होते हैं नो डाउट। और उसके बाद ये माइंड रेखा का एक ब्रांच, कुछ तनाव के योग आपके हथेली पर बने थे, थोड़ा तनाव आप देख ही रहे हैं। एक ज़बरदस्त आपकी माइंड रेखा तीस वर्ष के बाद अच्छा आप रिलैक्स फील करेंगे और ज़्यादा एनर्जेटिक फील करेंगे। ट्रायंगल्स है जो नेगेटिविटी को दूर करे, हृदय रेखा काफ़ी अच्छी, एक तनाव तो यहाँ भी दिखा या वह आकृति जो कि सोलह सत्रह साल की आयु तक था। बाकी उसके बाद आ, ये लाइंस बड़े अच्छे हैं तो ये इंडिकेट करे ऐसे व्यक्ति बड़े भावुक किस्म के होते हैं। आगे की भी आपकी हृदय रेखा अच्छी है, लेकिन ट्रायंगल्स है जो कहीं ना कहीं नेगेटिविटी दूर करे, बैलेंस ठीक है, दिल दिमाग के तंदुरुस्त है, वही वाली बात है, तीस वर्ष के बाद आपको बेनिफिट मिलेगा। इसके बाद देखा जाए तो यहाँ से दबाव है, मेहनती है। अब आगे रेखा ज़बरदस्त है, सरकारी क्षेत्र से धन लाभ की भी योग बने, अगर वो भी आप करना चाहे तो बेशक कर सकते हैं। ये भी भाग्य रेखा के ही ब्रांचेस है। तो डिस्टर्ब शुक्र बल है, मूड स्विंग होता है, लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है, समझदार है, ज़बरदस्त आपकी सूर्य रेखा, ये वाली भी सूर्य रेखा बहुत कमाल है। यहाँ पर एक स्टार जैसी आकृति, ये स्टार इंडिकेट करता है जातक बड़े टैलेंटेड होते हैं। यहाँ से भी सूर्य रेखा बड़ी अच्छी है, आगे भी सूर्य रेखा चल रही है तो आप अधिकारी बन सकते हैं। भाग्य रेखा शुरुआती दौर से तो बहुत अच्छी नहीं थी, लगभग आपके अट्ठाईस साल के बाद बेहतर रही है और छत्तीस के बाद तो बहुत कमाल, कुछ ट्रायंगल्स के साथ है। आगे भी सूर्य आपकी भाग्य रेखा बड़ी अच्छी है, ट्रायंगल्स है, स्क्वायर्स हैं, ये स्क्वायर्स इंडिकेट करते हैं जातक को मल्टीपल प्रॉपर्टी का सुख मिलता है, ना की तो बात ही नहीं है।
जबरदस्त आपकी बुद्ध रेखा, बहुत कमाल खासा बुद्ध रेखा दिख रही है मुझे, और एक बढ़िया money triangle है, बहुत जबरदस्त। ये वाले भी बुद्ध रेखा बहुत शानदार है। यहाँ पर सूर्य पर एक त्रिभुज जैसी आकृति है, चालीस के बाद भाग्योदय होना बहुत लाजमी है और तय है, पैसा आएगा बहुत। ये वाली भी देखो बुद्ध पे खड़ी रेखा है, दिमाग बहुत तेज होता है, थोड़े धोखे मिलेंगे, इस पर केयर करना। बाकी मंगल ठीक है, पराक्रमी है, एनर्जेटिक है, और बुध से एक रेखा निकल के मंगल पर आ रही है, तो रियल एस्टेट का भी कार्य कर सकते हैं, जमीन जायदाद से भी बेनिफिट मिलेगा आपको, जमीन का भी बेनिफिट मिलेगा, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। तो ये तो हो गई बात, अब आगे विचार करते हैं। चंद्रमा, चंद्र पर कुछ यात्रा के लाइंस बने, यात्राएं जिंदगी पर होती है। चंद्रमा ठीक ठाक है, बहुत ही अच्छा भी नहीं, बहुत खराब भी नहीं है, मतलब ठीक है। इसके बाद देखा जाए तो भाग्य रेखा शुरुआती दौर से बहुत ही अच्छी नहीं थी, ठीक ठाक सी थी, बस काम चल रहा था। और जीवन रेखा अच्छी, आयु दीर्घ आयु, मंगल रेखा बड़ी शानदार है। थोड़ी टेंशन के लाइन जरूर है, इंसान थोड़ा चिंता करते हैं, वो सामान्य है। स्टार है, प्रॉपर्टी के योग को तो ये भी बताता है, डेफिनेटली बताता है। मंगल बढ़िया है तो वैसे भी जिंदगी तो अच्छी रहेगी। और लग्जरी सुख के लाइन है नो डाउट। हाँ, थोड़ा स्ट्रेस का लाइन जरूर बने, स्ट्रेस थोड़ा रहता है। बाकी मनी मैनेजमेंट प्रबल है, जिंदगी पर पैसा आता है या ना की तो बात ही नहीं है। शुक्र बढ़िया है, शादी के बाद भाग्योदय होती है, शादी के योग भी आपके लगभग तीस वर्ष के आसपास तक बन रहे हैं, उस समय तक होने के पूर्णतः चांसेस हैं। तो चलो जी, ये तो हो गई आपके अगले का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मेरे शास्त्र का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।